नमस्कार श्वागते आपका डीवी भारती समाचार मैं मैं हूँ आपके साथ वर्शाव वर्मा रजिस्थान के शाहवाद नगरकोट माताची मंदिर परिशर मेरा विवार को रजिस्थान आंगनवाडी महला कर्मचारी संग की बैठक का आयोजन किया गया जिसमें समस्त ब्लॉक की अंगनवाडी कार्यकरता सहाईका मिनी केंद्र आदी की कर्मियों की विविन नमांगों को पूरी किये जाने के लिए शंगठन को मजबूत बनाने के लिए विचार विमर्स किया गया जिला अद्यक्ष मदू भारगव की अद्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया जिसमें कोशा अद्यक्ष शवाना सेख, तहसील अद्यक्ष जोती तौमर, सैक्टर प्रभारी गिरीजा सर्मा, महामंत्री कमलेस खत्री, राजेस जादौन, गीता सुकला आदिस सहित अन्यकर्मिक मौजूद रही चर्चा के अनुसार 2018 से आंगनवाडी केंद्रों पर फ्लैसिंग फंड का भुक्तान किये जाने, आंगनवाडी शहाइकाओं की मिनी केंद्र शहाइका की बीमारासी काटी जाती थी, उनकी सेवा समापती पर भुक्तान दिसे दिलवाया जाए, मानदेया हर महीने की दस्ता आरीक तक जमा करने, आंगनवाडी केंद्रों पर नल बिजली की विवस्था के बंदोबस्त, तीन से छे वर्ष के बच्चों का अवकास भी 15 मई से 30 जून तक मेडिकल टी ए डी ए की शुबदा सेवानी ब्रद की पश्चात पैंशन दी जाए, अन्यराज की भांती 50 अजा परानी नगर कोट वाली मैयाबे, आज हमने एक मिटिंग रखी है, जिसमें हमारी को समस्य आये हैं, आंगनवाडी कार करता हूं की, उपर से के गेते हैं, टाइम से पैमेंट की, दूसरी चीज, ये नया वो पोस हराया है उसके, और और वी समस्य आये, पोसार की बारे में, पोसार की क्या? दूसरी चाहिए, और हम लोग चाहते हैं कि, हमारा 21,000, तो मानदे होना ही चाहिए, 21,000 दुनिया के 48,000, 50,000, 70,000 होता हि, वो लोग पाहाम नहीं गरते हैं, हम लोग ऊनलाइन काम करते हैं, ओफलाइन काम करते हैं, बारा आड़ से बारा केंदर पर के रुखते हैं, बारा के बाद दो Soph म बज़े तक सर्वे करते हैं, ग्रेब रमन करते हैं, उसके अलावा भी हमें कुछ नहीं मिलता, अपर से कभी अधिकारी आ रहा है, कभी कोई अध गेटेट कॉलोनी में, प्लॉट मात्र 12,50,000 में, जहां आपको गेटेट कॉलोनी के साथ बिजली पानी सीसी रोड भी उपलब्द है, प्राइम लोकेशन जहां तहसील बच्चों के लिए स्कूल, हॉस्पीटल बस कुछ ही दूरी पर उपलब्द है, वीर विनायक चौराहा पर जय बिहार कॉलोनी, पहले आएं, पहले पाएं, संपर्क करें, नाइन, नाइन, वन, एट, सेवन, एट, वन, जीरो, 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 जीरो प्रेस कॉनफरेंस, पुलिस अधीच्चक, सिधार्थनगर, अमित कुमार आनन्द ने किया पुलिस के अनशार 5-6 जुलाई की रात को उसका थाना छेतर के चौबाहे पुल पर एक लूट हुई, जिसमें एक व्यक्ती से सोने की चैन, एबम मोबाईल की लूट हुई थी, जिसको लेकर उसका थाने में पुलिस ने मुकदमा दर्चकर लूट की जांच, एबम कारेव में जुट गई थी, और पुलिस द्वारा दो अपरादियों को पकड़ा गया और लूट का खुलासा किया गया, पकड़े गए लुटेरों में से एक नावालिक, दूसरा 21 वर्ष का नवी यूवक, लुटेरों के पास से एक मोटरशाइकल लूट का मोबाईल, लूट के 3, 1250 रुपए, एबम 4 मोबाईल बरामद हुए, पूरा घटना करम की जानकारी पुलिस अदिचक सिधार्त नगर ने प्रेस कॉनफरेंस के माध्यम से दी, थाने द्वारा मुकदम पंजिब्स किया लिया और इसमें वेचमें की जा रही थी, उसमें आज सरानी कारे करते हुए, अस्वजयो सर्वगान स्ट्रीम ने इसमें 2 अविक्तों के गिरफतारी की गई इनके पास से वो जो जूता हुआ मोबाईल बरामत किया गया, साथी चार अन्य मोबाइल इससे बरावत किये गए हैं ऐसा में प्रयूप जो मोटर साइकल ली उसे भी बरावत किया गै podemos साथी तीन हजार लाहर ने सी बरावत किती रहे हैं इसमें अभी जानकरी की जा रिहा है किनके अन्य और यद 1700 के बार में अभी तक अन्य अप्राद के मारे में आता है इसमें इमेचना प्रजलित है जोगी तके आएंगे इसके मुसर्फ टीजार्वाइ पूंदा है इसमें प्राजा की इसमें की कुछ नाग दे रहा है अभी तक अर्जा की कर दे रहा है पुलिस ने एक चोर को ग्रफतार किया है जिससे तीन चोरी की मोटरशाइकल बरामत की है। तो इसकी मोटरशाइकल बरामत की है। पुलिस कर्मी की पतनी ने बिन माबाप के दलित बच्चे एबम परिवार के साथ मार पीट कर डाली। और रिपोर्ट भी उनी के खिलाफ करा दी। नहीं बलकि बच्चाने वालों के खिलाफ भी मुकदमाल लिखा दिया गया। संजीब की पतनी पूरू में भी चर्चित रही हैं उन्होंने रिच्चक इंदू वर्मा के साथ भी अभद्रता की थी। पूरे कालोनी में महिलावा पैसी हैड के कारणामे से लोग परिशान हैं पीडित परिवार की मानें तो पैसी हैड संजी पीडित परिवार को एंकाउंटर कराने की भी दमकी दे रहा है। अब देखने वाली बात ये होगी कि कासकंज कप्तान उक्त दलित परिवार को न्याय देंगे या परम क्रपा बनाए रखेंगे. अब देखने वाली बात ये होगी किसी अधिकारी के पास गए कोई सुनवाई नहीं है क्योंकि उसका हजबेंड वो SP के पास बैठता है, इसलिए कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारी. दी पार्मा और बी पार्मा कोस्स बे अड्मिशन लेकर बनाएं अपना करियर. मेडिकल फिल्ड में अड्मिशन के लिए आजी आएं आरे इंस्टिक्यूट ऑफ पामिसी सहजनवा, बाफी रोड, रमवापुर, उर्धियां, सधात नगर. दी पार्मा और बी पार्मा कोस्स बे अड्मिशन लेकर बनाएं अपना करियर. मेडिकल फिल्ड में अड्मिशन के लिए आजी आएं आरे इंस्टिक्यूट ऑफ पामिसी सहजनवा, बाफी रोड, रमवापुर, उर्धियां, सधात नगर. जनपत बलरामपूर में एक जुलाई 2022 से संचालित विसेश संचारी रोगनी अंतरड़ अवियान, एबम दस्तक अवियान की अंतबिर भागिये समिक्षा बैठक जुलादिकारी श्रीमती सुरूती की अद्यक्षता में संपन्य हुई. बैठक में जुलादिकारी दुआरा अवियान के अंतरगत गत्विदियों की समिक्षा की गई. जलादिकारी ने कहा कि विसेश संचारी रोग नियंतरड अवियान एबम दस तक अवियान के तहर सभी स्वास्त कर्मी दोरा सत प्रतिशद होम विजिट एबम स्टीकर पैंस्टिंग किया जाए जिसमें किसी प्रकार की लाप परवाही ना बरती जाए डी पी आरो को ग्रामीड छित्रों में विसे साफसफाई अवियान चलाए जाने का नर्देश दिया जै बिहार कॉलोनी गुशाहा में आवासिय गेटेट कॉलोनी में प्लोट मात्र 12,50,000 में जहां आपको गेटेट कॉलोनी के साथ बिजली पानी सीसी रोड भी उपलब्द है प्राइम लोकेशन जहां तहसील बच्चों के लिए स्कूल, हॉस्पीटल बस कुछ ही दूरी पर उपलब्द है वीर विनायक चौराहा पर जै बिहार कॉलोनी पहले आएं पहले पाएं संपर्क करें 9-9-1-8-7-8-1-0-0-0 उत्तपर्देश के जन्पत बलरामपूर में ने आए थी सद्यक्ष जिला विदित सेवा प्रादी करड लल्लू सिंग के निर्देशन में क्रम में जला विदित सेवा प्रादी करड एबम तहसील विदित सेवा समितियों नामित सभी पी एल वी को रास्ट्री अलोक अदालत के ब्यापक प्रचार प्रशार हेतू मीटिंग की गई एबम मध्यस्ता केंदर बलरामपुर में आए हुए बादकारियों हेतू विदित सारच्छता जागरुकता शिवर का आयोजन किया गया इस दोरान सचिव जिला विदिस सेवा प्रादीकर दौरा सभी पी एल वी को अपने कारेच छेत्र में जाकर रास्ट्री अलोक अदालत का प्रचार प्रशार एबम जन मानस को कानूनी जानकारी प्रदान करने के बारे में बताया गया पैनल अदिवक्ता मुके सिंग द्वारा भी संबंद में जानकारी दी गई प्रभापूर्ण कुर्धीया सध्धातनगर दीपार्मा और भी फार्मा कोसेद बे अडमिशन लेकर बनाए अपना करियर मेडिकल फिल्ड में अड्मिशन के लिए आजे आएं आने इंस्टिटूट ओफ पामिसी सहजनवा, बासी रोड, रमवापुर, कुर्धिया, सिधात नगरी दोध्या के फैजबाद बार आशोशियेशन की चुनाव की प्रक्रिया सुक्रबार से सुरू हो गई फैजबाद बार आशोशियेशन के रिटरिंग आफिसर एबम निरवर्तमान अध्यक्स सुसील कुमार चौबे और एल्डर्स कमेटी के चुयर्मेंस रवड कुमार मिस्तरा से मिली जानकारी के अनुसार 18 जुलाई तक नामांकन प्रक्रिया चलती रहेगी इसके बाद 29 जुलाई को परिणाम आने के बाद कई करिकार्डी का गठन होगा वही नामांकन के अंतिम दिन संयुक्त मंतरी विबेक कुमार स्रीवास्तब ने भी नामांकन किया और बताएं कि संयुक्त मंतरी का पद बहुत जम्यदारी का पद है अगर जीत हासिल तो पु अधिवक्ता शाथियों के सम्मान के लिए होगी में आप अधहाल है वादकारियों के लिए लग संका दीर संका इसके लिए सबसे पूरी कचेहरी में कहीं कोई विवस्ता नहीं है जिसमें यद मैं विजयी हुआ तो अध्याजी के माध्यम से सफल बन्याने का प्रियास करें जोक्ता वाईयों से मेरा निवेदन है कि मुझ और यह चुनाओं प्रचार बड़े हर प्रत्यासियों के तरह से धुवादार हो रहा है और सब जोड लगाए हुए है देखे क्या होता है यह अधिवक्ताओं का हिच सर परी रहे हुआ है इन प्रताब फिल लगाए है इट वन जीरो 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 उत्तपर्देश के जनपत बलरामपूर में ने आए थी सद्यक्ष जिला विदित सेवा प्रादी करड लल्लू सिंग के निर्देशन में क्रम में जिला विदित सेवा प्रादी करड एबम तहसील विदित सेवा समितियों नामित सभी पी एल वी को रास्टी अलोक अदालत के ब्यापक प्रचार प्रशार हेतू मीटिंग की गई एबम मध्यस्ता केंदर बलरामपुर में आए हुए बादकारियों हेतू विदित सारच्छता जागरुकता शिवर का आयोजन किया गया इस दोरान सचिव जिला विदिस सेवा प्रादीकर द्वारा सभी पी एल वी को अपने कारेच छेतर में जाकर रास्टी अलोक अदालत का प्रचार प्रशार एबंग जन मानस को कानूनी जानकारी प्रदान करने के बारे में बताया गया पैनल अदिवकता मुके सिंग द्वारा भी संबन्द में जानकारी दी गई